Nobody
Nobody. Nobody.
does it better.
ऐसे बहुत कम प्रोडक्ट्स होते हैं जिसका मुझे लॉन्च होने का बेसब्री से इंतजार होता है और ये उनमें से एक है Honor Pad 9 review. इसी में आपको Honor Pad 9 unboxing, Honor Pad 9 pubg test, Honor Pad 9 gaming test और भी बहुत सारे जितने भी टेस्ट है सब मिल जाएगा आपको, क्योंकि है ही ये इतना दमदार प्रोडक्ट। वैसे ये इंडियन वेरिएंट है, इसका एक चाइनीज वेरिएंट भी है और दोनों में क्या फर्क है मैं आपको बताऊंगा। तो शुरू करते हैं। ये रहा इसका पैड। सबसे पहला डिफरेंस जो Honor Pad 9 Indian variant और चाइनीज वेरिएंट में है वो है कि इंडियन वेरिएंट में आपको मिलता है free Honor Pad 9 smart Bluetooth keyboard, या फिर फ्री मैजिक कीबोर्ड कह लो, या फिर सिंपल वर्ड में फ्री ब्लूटूथ कीबोर्ड। ये देखो यहाँ पे आपको सील भी मिल जाएगी। अक्सर कंपनीज क्या करती है कि सस्ता प्रोडक्ट दे देती है फ्री में, तसल्ली के लिए, फॉर्मेलिटी के लिए, लेकिन ये एक भारी भरकम प्रोडक्ट है, दाम से भी और नाम से भी और काम से भी, ठीक है। इसको, इसकी वर्जिनिटी मैं बाद में लूंगा because I love taking virginity, I am a virgin lover. और मेन प्रोडक्ट पे आते हैं Honor Pad 9। अच्छा, पहले प्राइस की बात कर ली जाए। प्राइस है इसका 34999। तो क्या ये best tablet under 40,000 in India है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये प्राइस एम ही दे रखा है। इसका जो बेस्ट बाय लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में दे रखा है, वहां से चेकआउट कर लेना। कभी इसमें एस बी आई कार्ड में आपको डिस्काउंट मिलता है, कभी H D F C card में, तो आपकी किस्मत है, अगर आपके पास वो कार्ड होगा तो आपको इसमें अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो Honor Pad 9 unboxing Hindi style में, अगर आप रशियन हैं तो मुझे बता दो कमेंट सेक्शन में, मैं आपको कैप्शंस प्रोवाइड कर दूंगा। अंदर की तरफ आपको मिलता है ये कार्डबोर्ड का जंजाल। हाँ, टैबलेट मैंने साइड में कर दिया है और उसकी तरफ बाद में आएंगे। और इस जंजाल में आपको लगेगा कि दुनिया भर की चीज़ें हैं। अ, पहली चीज़ है इसमें आपका यूएसबी केबल, जो कि है type A to type C, most probably type C type A, जी हाँ, ठीक है। अब साइड में कर लेते हैं। मैं साइड में करने जा रहा था कि इसके अंदर मुझे दिख गया यूज़र मैनुअल और वारंटी कार्ड। ये अच्छे सिग्नल नहीं है, इसका मतलब सब कुछ इसी में ठूस दिया है। इसका मतलब ये सारा, ये सारा सेटअप बकवास है, कुछ नहीं है इस सेटअप में। देखो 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 देखो, देखते रहो। और मैंने एक और चीज़ नोटिस करी, मैजिक कीबोर्ड में तो यहाँ पे सील दे रखी है, लेकिन Honor Pad 9 में सील नहीं थी यार। मेरे मन में एक विचार आ रहा है बार बार, सील टूटी डील टूटी, सील टूटी डील टूटी, सील टूटी डील टूटी। और ये मैंने कर दिया Honor Pad 9 को नंगी। अच्छा, ये Honor Pad 9 का लॉन्च डेट इन इंडिया था, अ, 22 मार्च को प्री ऑर्डर पे था और सबके लिए अवेलेबल था 28 मार्च को।
तो क्या ये best tablet 2024 की लिस्ट में शामिल होता है या नहीं, सेटअप करके फटाफट से बताता हूँ। अच्छा, सेटअप के नाम पे मैंने लोकेशन वगैरह सेट की है, yes no terms and condition वो सब किया है, क्योंकि मैं पहले देखना चाहता था कि इसमें क्या-क्या चीज़ें इन्होंने अपनी तरफ से डाली है। बोले तो थर्ड पार्टी ऐप्स, ब्लोटवेयर या फिर क्लीन सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस दे रखा है। और यहाँ पे इसमें जो मैं देख पा रहा हूँ, जो वाइब है वो मुझे आ रही है iOS की। हालांकि इसमें आपको मिल जाता है मैजिक OS 7.2 जो कि रन करता है एंड्रॉयड 13 पर। अब हाँ, मुझे पता है आप लोग कहेंगे एंड्रॉयड 14 में होना चाहिए था, लेकिन याद रखिए ये चाइना में बहुत पहले लॉन्च हो चुका था, इंडिया में लॉन्च डिलेड है, इस वजह से 13 पे आ रखा है। और ब्लोटवेयर की बात की जाए तो क्या-क्या मिलता है आपको इसमें। इसमें आपको देखने को मिलता है एक नेटफ्लिक्स मिल जाता है, फेसबुक मिल जाता है, booking dot com, W P S, ठीक है। और ये सारी चीज़ें शायद रिश्वत खा, अच्छी खासी दी गई है। But the good thing is you can uninstall them if you don't like it, ठीक है। और चलो पहले हार्डवेयर की बात कर ली जाए। पीछे की तरफ आ जाते हैं। यहाँ पे आपको एक मेटल डिज़ाइन मिल जाता है जो कि बहुत अच्छा लगता है, बहुत क्लासी लगता है। ऑनर की ब्रांडिंग मिल जाती है यहाँ पे। ऑनर और हुआवी अलग हो चुका है, अगर आपको पता नहीं है, इसलिए आपको ऑनर में गूगल की चीज़ें मिल जाती है, प्ले स्टोर वगैरह सब कुछ मिल जाता है। बैक की तरफ आपको एक सिंगल कैमरा मिल जाता है जो कि है 13 मेगापिक्सल का, और साथ ही में ये एक एआई कैमरा है। यहाँ पे एआई कैमरा भी लिखा हुआ है, ठीक है। लेकिन अगर आप समझ रहे हैं कि इसमें आपको कोई हाई फाई टेक्नोलॉजी मिल जाएगी तो ऐसा कुछ नहीं है। जहाँ जहाँ आपकी लाइटिंग कम है, जहाँ पे कलर आपको कम, मतलब, अच्छे से नहीं मिल रहा है आउटपुट, वहाँ पे वो इसको वाइब्रेंट कर देगा, थोड़ा अच्छा दिखा देगा, पर इतना भी कोई हाई फाई टेक नहीं मिलेगा आपको इसमें। इसके जो बैक साइड है उसमें आपके फिंगरप्रिंट्स ईजिली पड़ सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा खाते पीते समय या किसी भी सिचुएशन में जब आपके हाथ ऑयली हैं तो मत यूज़ कीजिएगा, ठीक है। इस महान टैबलेट में आपको मिलते हैं 8 स्पीकर का सपोर्ट, ठीक है, जो कि आपके एक्सपीरियंस को बहुत अच्छा बना देगा। मैं बिल्कुल आपको डेमो भी दूंगा। यहाँ पे आपको मिल जाता है टाइप सी का पोर्ट, यहाँ पे आपको मिल जाता है वॉल्यूम अप एंड डाउन की, पावर की, ये आपका असिस्टेंट का काम भी करता है। यहाँ पे आपको 2 माइक्रोफोन मिल जाते हैं। बाकी ढूंढने पे भी नहीं मिलता सिम कार्ड स्लॉट या फिर मेमोरी एक्सपेंशन का स्लॉट। अब आ जाते हैं इसके स्क्रीन साइज की तरफ। स्क्रीन साइज आपको मिलती है मैसिव 12.1 इंच की डिस्प्ले, बोले तो 30.48 सेंटीमीटर, 1.20 हर्ट्ज, 2.5 के डिस्प्ले है ये, जिसमें आपको 88% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिल जाएगा। बेजल्स आप देख सकते हैं, हम्म, काम चलाऊ है। 1.07 बिलियन कलर गैमेट स्क्रीन टेक्नोलॉजी मिल जाती है आपको इसमें, और इसकी जो पीक ब्राइटनेस है वो है 500 निट्स। अब ये 500 निट्स अगर आप लैपटॉप से कंपेयर करेंगे तो अच्छी है, अगर आप स्मार्टफोन से कंपेयर करेंगे तो कम है। और इंडोर कंडीशंस में तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, और आउटडोर कंडीशंस में क्या दिक्कत आएगी या फिर कैसा रहेगा वो रिजल्ट्स आप देख लीजिए।
देखो गाइस, वो रही धूप, अगर देख पा रहे हो तो।
अगर आपको लग रहा है कि ये इसकी लोएस्ट ब्राइटनेस है तो आप गलतफहमी का शिकार हैं, क्योंकि ये इसकी हाईएस्ट ब्राइटनेस है। लोएस्ट में तो ये एक नंबर का कालू प्रसाद बन जाएगा। चलो अब नाइट के रिजल्ट्स दिखाता हूँ आपको। Lights off.
तो गाइस बत्तियां बुझा दी है, अंधेरी रात में दिया आपके हाथ में, क्या दिया? Honor Pad 9। वो रहा मून, ये देखिए अच्छा लग रहा है देखने में। उसके बगल में कौन सा सितारा है कमेंट सेक्शन में बताओ। और ये रहा आपका Honor Pad 9, इसकी ब्राइटनेस आप चेक कर लीजिए, कम लगे तो यहाँ से बढ़ा लीजिएगा। ये रही इसकी मैक्सिमम ब्राइटनेस, और रात में तो काफ़ी हद तक ये अच्छा ही दिख रहा है। बाकी दिन का मैंने आपको दिखा दिया है, अब आप जज कर लीजिएगा आपको ये रात में ज़्यादा अच्छा सूट करता है या दिन में। अच्छा लगे हाँ तो मून की फ़ोटो भी ले लेता हूँ Honor Pad 9 से। हाँ, थोड़ा मुश्किल हो रहा था, आ, रात का टाइम है, दो दो डिवाइस पकड़ना मुश्किल हो रहा है, इसलिए मैंने फ़ोटो खींच ली है। और ये रहे रिजल्ट्स, ये नॉर्मल फ़ोटो है, ठीक है। आ, कैमरा क्वालिटी आप जज कर लीजिएगा। और ये फुल जूम इन है ना, मस्त।
वेट है इसका 555 ग्राम। इसमें आपको मिल जाता है high resolution audio and high resolution audio wireless, जिसकी बदौलत कंपनी आपको इमर्सिव ऑडियो एक्सपीरियंस प्रॉमिस करती है। साथ ही आपको इसमें मिल जाता है eye protection and e book mode. दोनों में क्या फ़र्क है वो मैं आपको बता देता हूँ। आई कंफर्ट मोड में आपको एक येलोइश टेंट मिल जाता है, ठीक है, और ई बुक में आपको एक पेल सा बुकिश सा टेंट मिलता है, जिससे आपको ऐसा लगे कि आप बुक पढ़ रहे हैं। बात करें इसके रिफ्रेश रेट की तो हालांकि 120 हर्ट्ज है इसमें, लेकिन आप इसको 60 में भी रख सकते हैं या फिर ऑटोमेटिक में, जिसको यहाँ पे डायनामिक बोल रखा है। स्टोरेज कॉन्फ़िगरेशन कुछ इस तरह से है, टू फिफ्टी सिक्स जी बी में से आपको, अ, twenty point one eight G B already pre occupied मिलेगा। अभी तक नोट करने की बात यह है कि मैंने इसमें अभी कोई गंदगी नहीं डाली हुई है, तो इतना है। लेकिन हाँ, इसको आप एक्सपैंड नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी अगर आपका ये भर जाता है तो आपके पास एक ही चारा है कि आप एक एस एस डी लें और अपना डेटा यहाँ से शिफ्ट करें लैपटॉप या पीसी में। और हाँ, मैं इसको रोज़ देखता हूँ कि क्या एंड्रॉयड 14 आ रहा है, इसमें आ रहा है, लेकिन नहीं आया होता है। लेकिन क्या पता आ भी सकता है। ऑनर बहुत नटखट है। ऑनर कुछ सालों के लिए गायब हो गया था, लेकिन, अ, जो उससे पहले गायब होने से पहले उसने प्रोडक्ट निकाले थे ना, वो काफ़ी अच्छे हैं। मैंने लोगों को सुना है कि अभी तक उनके वो प्रोडक्ट चल रहे हैं। सो फिंगर क्रॉस अपडेट्स के लिए। कनेक्टिविटी के लिए आपको मिल जाता है इसमें ब्लूटूथ, वाईफाई और यूएसबी। इसमें आपको मिल जाता है 8300 एम एच का लिथियम पॉलीमर बैटरीज, जो कि इसी के अंदर इंक्लूडेड है। प्रोसेसर स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन और फ्रंट में आपको मिल जाता है 8 मेगापिक्सल का कैमरा। ये सब तो हो गई इसकी तारीफें। अब घुसते हैं इसके इन डेप्थ रिव्यू पर। Honor Pad 9 in depth review या फिर Honor Pad 9 full review कह लो। ऊपर नीचे अगवाड़े पिछवाड़े सब चाट चाट के आपको बताया जाएगा क्या क्या है इसमें, ठीक है। तो अब मैं इसमें गंदगी भरना शुरू करता हूँ, ऐप्स भरना शुरू करता हूँ, टेस्टिंग वेस्टिंग सब दिखेगा आपको। तब तक आप, अ, मुझे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक में नमस्ते करने आ जाओ। नमस्ते।
तो जितनी भी गंदगी मैं सोच सकता था मैंने सोच लिया है। और हाँ, इसी बीच मैं ज़रा मूत्रालय चला गया था, तो मैंने देखा कि इनएक्टिविटी होने की वजह से इसका ब्राइटनेस अपने आप डिम हो गया है, जो कि स्मार्ट है। एनीवेज, ये सारी इसकी गंदगी है, तो इसकी गंदगी की टेस्टिंग हो जाए। आ, लेकिन एक फीचर रह गया था इसका, इसमें आपको मिल जाता है eight G B on board RAM plus eight G B turbo RAM, लेकिन इसमें दिखाया है सिक्सटीन जी बी रैम ही है। तो उसकी परीक्षा करने के लिए ऑब्वियसली बात है हमें ज़रूरत पड़ेगी जितने मर्जी टैब्स खोलने हैं। ये सारी गंदगी खुली हुई है जो अभी एक एक करके बता दूंगा मैं आपको, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं आई, जबकि हैवी हैवी टैब्स भी इन्वॉल्व है इसमें, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं इसके एंथुथु स्कोर के बारे में। इसमें तो टाइम लगेगा, तब तक मैं कुछ कर लेता हूँ। रिजल्ट्स आ गए हैं और इसका रिजल्ट है 456,175। देसी भाषा में बोले तो चार लाख छप्पन हजार एक सौ पिचहत्तर, जो कि इसको बनाता है मिडिल क्लास प्रोसेसर, थोड़ी सी तमीज़ के साथ कहा जाए तो मिड रेंज प्रोसेसर। लेकिन क्या है इसको best tablet under thirty thousand in India बनाता है? बिल्कुल नहीं। हाँ, लेकिन best tablet under twenty five thousand in India जरूर बना सकता है। अब मूव करते हैं गीक बेंच स्कोर पर, और इसके लिए भी टाइम लगेगा, फिर से मैं कुछ करने लग जाता हूँ। लो जी, गीक बेंच के भी रिजल्ट आ गए हैं। सिंगल कोर है 861 और मल्टी कोर है 2556। अब इसमें गौर करने की बात यह है कि बैटरी हेल्थ देखो एकदम लो है, और जितने भी ये सारे टेस्ट कर रहा हूँ ये सब in the presence of multiple tabs open है। अगर आप फुल चार्ज बैटरी और ये सारे ऐप्स बंद कर देंगे तो हो सकता है आपको हल्का सा बेटर रिजल्ट मिले। बात करते हैं इसके ओटीटी सपोर्ट में। ओटीटी में आपको नेटफ्लिक्स मिल जाएगा, prime video, Hotstar, OTT play, ठीक है। और एक एक करके सब्सक्रिप्शन लिया है, तुम ज़रूर सब्सक्राइब करना मुझे, ठीक है। इसमें आप बहुत सारे एच डी कंटेंट देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट ओ टी टी में, लेकिन मैंने एक चीज़ नोटिस किया है कि जो ओ टी टी मतलब अपने ही है नेटिव, जैसे कि नेटफ्लिक्स हो गया, प्राइम वीडियो हो गया, हॉटस्टार हो गया, इसमें आप कंटेंट देख पाएंगे दोनों लैंडस्केप और पोर्ट्रेट मोड में, अपने हिसाब से ये एडजस्ट कर लेता है। जैसे कि ये देखो, ये हो गया आपका लैंडस्केप मोड, ये हो गया पोर्ट्रेट मोड। मैं मूवी चला भी देता लेकिन I am pretty sure strike आ जाएगा, ठीक है। Same thing Disney plus Hotstar में भी, ये है पोर्ट्रेट मोड और ये रहा लैंडस्केप मोड। लेकिन uh, मैं सबके लिए नहीं कह सकता क्योंकि मैंने एक ही यूज़ किया है। कुछ ऐसे ऐप्स भी होते हैं जो आपको consolidated different different O T Ts offer करते हैं बंडल प्राइस में। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ ओ टी टी प्ले यहाँ पर, और ओ टी टी प्ले बिल्कुल भी ऑप्टिमाइज नहीं है इस Honor Pad 9 के हिसाब से, या फिर मुझे तो लगता है किसी भी टैबलेट के हिसाब से नहीं, क्योंकि ना ही ये लैंडस्केप मोड में टर्न होता है, चाहे आप ऑटो रोटेशन ऑन ऑफ कर लो। और ज़रा मैं एक आपको डेमोन्स्ट्रेशन दे देता हूँ, और आप मूवी भी प्ले करोगे ना तो वो भी अजीबो-गरीब तरीके से प्ले होगी, मतलब ना वो लैंडस्केप होगी ना वो पोर्ट्रेट होगी, ऐसा हो रखा है। ये देखो प्ले बटन वहाँ है और फॉरवर्ड बटन तो स्क्रीन के बाहर ही चला गया है, और ये बैक बटन मतलब बिल्कुल भी ऑप्टिमाइज नहीं है। तो और ऐसे और भी ऐप्स हैं जो आपको कंसोलिडेटेड, अ, ओ टी टीज़ बेचते हैं, मैं उनका नहीं कह सकता, लेकिन ओ टी टी प्ले तो बिल्कुल भी ऑप्टिमाइज नहीं है इसके लिए। क्या ये best tablet for gaming है? जी हाँ, पहले गेमिंग को डिस्कस करेंगे, बाद में डिस्कस करेंगे पढ़ाई को। तो पबजी या फिर बीजीएमआई में आपको मैक्सिमम सेटिंग्स मिल जाती है एच डी, उसमें आप पावर सेविंग, मीडियम, हाई तीनों में से किसी में खेल सकते हैं, या फिर स्मूथ, बैलेंस्ड, इसमें भी। एच डी आर में जाना चाहेंगे, जाने नहीं देंगे आपको। अल्ट्रा एच डी आर और एक्सट्रीम एच डी आर में तो सोचना भी मत, ठीक है। कमिंग सून लिखा है लेकिन it won't come, you know. उसके बाद what you want me to play, कोई भी बदतमीजी नहीं करेगा मेरे बुरे गेमिंग, गेमिंग तो नहीं, बुरे पबजी स्किल्स को लेकर। मैं बस आपको ये दिखाना चाह रहा था कि ये सपोर्ट करता है या नहीं, कितना सपोर्ट करता है, फ्रेम ड्रॉप मिलता है या नहीं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं बैटरी डाउन है ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, लेकिन फिर भी एज सच उस हिसाब से तो काफ़ी अच्छा चल रहा है। और फिर मैंने सोचा कि क्या ये, अ, PUBG, uh, Battleground mobile India, uh, zero point nine five G B, approximately one G B का गेम है। तो फिर मैंने सोचा क्या ये, अ, और भी ज़्यादा हैवी गेम चला सकता है नहीं, तो फिर मैंने पबजी का रन छोड़ दिया और फिर मैं आ गया एसफॉल्ट नाइन में, और ये है लगभग, अ, साढ़े तीन जी बी का गेम। सरप्राइजिंगली ये भी चला रहा है और वो भी काफ़ी अच्छे से चला रहा है विदाउट you know दिक्कत दी है। और मैं एक बात बता दूं, जितने भी टेस्ट हुए हैं और पबजी सब पीछे बैकग्राउंड में अभी भी एक्टिव है। और मैंने इसका वॉल्यूम वो करके रखा हुआ है, डाउन करके रखा हुआ है, क्योंकि इसमें म्यूज़िक बज रहा था एंड I don't know वो कॉपीराइट फ्री है या नहीं। Smooth game play, Asphalt nine भी पास हो गया। तो best tablet for gaming category में जा सकता है अगर आप बैलेंस सेटिंग्स में खेलना पसंद करते हैं तो, वरना हाई सेटिंग्स के लिए तो फिर प्रोसेसर आप जानती हैं इतना केपेबल है नहीं, ठीक है। उसके बाद बचता है क्या, अ, best tablet for trading category. तो देखो यार, अ, ट्रेडिंग करनी है कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, जो भी आप यूज़ करते हो कर लो, अ, जो भी ब्रोकर या जो भी ऐप यूज़ करते हो। लेकिन एक बात याद रखना, अ, जहाँ भी मनी इन्वॉल्व है ना, तो कहीं ना कहीं आप वो यूज़ कर लेना, अपना एक एंटीवायरस ले लेना, और मतलब you know क्योंकि, अ, इसमें ऑल्दो इसमें दे रखा है, अ, वायरस स्कैन का ऑप्शन दे रखा है बाय डिफ़ॉल्ट, लेकिन, अ, पता नहीं यार ये उतना इफेक्टिवली काम करेगा या नहीं जितना you know third party antivirus करते हैं।
ओके, अब आते हैं category best tablet for multimedia purpose के लिए। इसमें आपको मैं तीन चीज़ें टेस्ट करा दूंगा इसकी। एक तो इसकी वीडियो क्वालिटी, एक इसकी ऑडियो क्वालिटी और एक इसकी स्ट्रीमिंग। ये अभी यूट्यूब में है। यूट्यूब में आप इसमें फोर के वीडियो चला सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप उसमें चेंज करेंगे ना frame four K thirty F P S, four K sixty P F P S, वैसे वैसे वीडियो थोड़ा स्लगी होने लगेगा। टेन एटी पी पे तो मस्त चलता है एकदम, ठीक है। और ये मेरी Masterpiece Movie है, ठीक है, ऑस्कर वर्दी। यूट्यूब पर सर्च करना ArshWood ISHQMAN, या फिर चैनल पे ढूंढ लेना अगर मेहनत करना चाहते हो तो, और आपको ये मेरी Masterpiece Movie मिल जाएगी। थोड़ा सा मैं प्ले करके दिखा देता हूँ आपको, बाकी फुल देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको, और जज कर लीजिएगा ऑडियो वीडियो स्पीकर्स जो जज करना है।
क्या बीच में से स्टोरी सुना रहा है? शुरू से शुरू करते हैं।
इंटरनेशनल एवेंजर्स को चुटकी में भस्म करने वाले थेनोस की नजर अब इंडिया के सुपर हीरोज पर है। यही है Avengers Endgame in Hindi. कौन हो तुम? भूतों का नाशक, पिशाचों का काल, मिलो मुझसे थेनोस, मैं हूँ विकराल।
बस बस अब पूरी मास्टरपीस यहीं देखोगे क्या? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देखो पूरी मास्टरपीस। और आपने नोटिस किया होगा कि इसकी लाइट डिम हो गई है, और ऐसा कुछ नहीं है कि लाइटिंग कंडीशन डाउन हुई है। ये बैटरी बिलो ट्वेंटी परसेंट चली गई और अपने आप इसने अपनी ब्राइटनेस कम कर दी है। और मैं फिर भी इसकी टेस्टिंग जारी रखूँगा लो बैटरी में भी, तभी तो पता चलेगा। याद है ना, ऊपर नीचे अगवाड़ा पिछवाड़ा सब चाट के दिखाना है कैसा है। तो आते हैं इसके सेकंड लास्ट टॉपिक में, वो है best tablet for study purpose या फिर best tablet for students. तो सबसे पहले तो कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताओ कि आपका बाप रिच है या पुअर है, अमीर है या गरीब है। और अगर वो गरीब है तो उसको पूछो पैदा क्यों किया था बे। टेस्टिंग करनी है ना कभी भी आपको रीडिंग के लिए तो पीडीएफ का, का दो तीन पेज मत लेना, हमेशा पूरी बुक डाउनलोड करना सौ, दो सौ, चार सौ पेज की, ठीक है। उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि ये कितना स्मूथ है और आपका एक्सपीरियंस कैसा है, ठीक है। और आप देख सकते हैं zoom in, zoom in, zoom in, zoom in, you can literally zoom in and words या फिर लेटर्स नहीं फट रहे हैं। अब इसमें मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या इसके, वो जो स्टार्टिंग में बताया था ना, एक आई प्रोटेक्शन मोड, एक्चुअली वो आई प्रोटेक्शन मोड पे चल रहा था, और ये है नॉर्मल मोड और ये है आपका आई प्रोटेक्शन मोड, येलोइश टेंट आ जाता है। और ये है इसका ई बुक मोड, आई फीलिंग किताब पढ़ने वाली।
चलो। और देखो, सिर्फ ई बुक मोड में आपको सिर्फ आपकी ई बुक वैसी नहीं मिलेगी, पूरा टैबलेट ही आपको ऐसा लगेगा कि बुक है कोई। ओके, अब आते हैं best app for note making category में, और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन मिल जाते हैं। All notes, type note, hand written note, favourite, ठीक है, ये सब। टाइप नोट में आपको ज़रूरत पड़ेगी आपको मैजिक कीबोर्ड की, या फिर आप एडिशनल कीबोर्ड भी कनेक्ट कर सकते हैं। देखो इस Honor Pad 9 का सीन क्या है ना कि अगर आपको सिर्फ नोट्स बनाने हैं, मार्क करने हैं वगैरह, तो उस केस में तो आप अपने उसी उंगली को इस्तेमाल कर सकते हैं जो आप अपनी नाक में डालते हैं। लेकिन अगर आपको प्रॉपर हैंड रिटन नोट्स चाहिए ना, तो फिर आपको लेना पड़ेगा स्टाइलस। अब स्टाइलस कौन सा लेना है? अगर आपका बजट कम है तो आप जा सकते हैं best stylus for Android under 500, और ये है टक्सर का यूनिवर्सल स्टाइलस। और अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है तो best stylus for Android under 2000 चले जाइए। ये है अमेजॉन बेसिक्स का यूनिवर्सल स्टाइलस, ठीक है, अपने हिसाब से देख लेना, क्योंकि ऑनर का जो मैजिक पेंसिल 3 है और या फिर ऑनर का जो स्टाइलस है वो इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है, चाइना में लॉन्च हुआ है, वहाँ से ला सकते हैं तो बिल्कुल। तो जैसे कि मैं कह रहा था कि अगर आपको सिर्फ नोट्स हाईलाइट करने हैं, मार्क करने हैं या फिर कुछ भी ऐसे करने हैं, तो वही नाक में डाली हुई उंगली काम आ जाएगी। लेकिन अगर आपको थोड़ा ज़्यादा प्रोफेशनल वर्क करना है तो आपको स्टाइलस लेना पड़ेगा, ठीक है। और स्टाइलस में भी आपको इतना कुछ आ, अच्छा रिजल्ट मिलेगा नहीं, क्योंकि यार ये 300 से भी कम में मिल रहा है, तो आप क्या ही चाहेंगे इसमें, जान लोगे क्या। हाँ, लेकिन ये जो है ये शायद 1600 का मिल रहा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएंगे इसके। ये आपको ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। इन दोनों का सेपरेट रिव्यू चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बोल देना, मैं इन दोनों का सेपरेट रिव्यू भी बना दूंगा। आते हैं इसके कैमरा की तरफ। तो बैक कैमरा 13 मेगापिक्सल का है, फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल का है, लेकिन जो इसकी क्वालिटी है आपके स्मार्टफोन से अच्छी नहीं है। हाँ, लैपटॉप से अच्छी है, बट अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं एज अ कंटेंट क्रिएशन के लिए तो तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। आप इस टैबलेट में कंटेंट प्रोडक्शन कर सकते हैं, जैसे कि रेंडरिंग सॉफ्टवेयर वगैरह, लेकिन इससे अगर आप ये सोचेंगे कि आप स्टार बन जाएंगे यूट्यूब इंस्टाग्राम के, तो थोड़ा मुश्किल है। इसमें बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिल जाता है टेन एटी पी का रेजोल्यूशन, ये अप टू फोर के जाता है और फोर के में आपको मिलता है थर्टी एफ पी एस, ठीक है। लेकिन वंस अगेन मैं कहना चाहूँगा जो फ़ोन का फोर के थर्टी एफ पी एस है वो इससे सुपीरियर है। सेम फ्रंट कैमरा में भी यही हिसाब किताब है, और कैमरा सैम्पल्स इसके कुछ इतने खास है नहीं। देखो, अगर आपका मेन काम है नोट्स भेजना तो ये Honor Pad 9 बिल्कुल सही चीज़ है आपके लिए, लेकिन अगर आपको न्यूड्स भेजने हैं तो इसका बैक कैमरा नहीं है यार काम का, क्योंकि यार जब आप अपने न्यूड्स भेज रहे हैं तो देखने वाले को भी तो मज़ा आना चाहिए ना, zoom in facility, you know, crystal clarity मिलनी चाहिए। तो उस केस में बैक कैमरा अच्छा नहीं है, एक कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन ले लीजिए। और फ्रंट कैमरा की बात करें तो फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल है, लेकिन अगर आप ओनली फैंस या फिर एक्स हैमस्टर लाइव के क्रिएटर हैं और उस पर्पज़ के लिए ले रहे हैं तो मैं आपको ये बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा। ये टैबलेट आप एक सेकेंडरी टैब की तरह यूज़ कर सकते हैं।
और ये है ऑनर का मैजिक कीबोर्ड या फिर स्मार्ट ब्लूटूथ कीबोर्ड। इसमें आपको ऑनर को यहाँ पे रखना पड़ेगा, ऑनर को नहीं है मतलब हाँ हाँ honor Pad 9 को, और ब्लूटूथ ऑन करना पड़ेगा honor tab में भी। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे इसका ऑन ऑफ बटन है, अभी ये ऑफ है, इसको ऑन करेंगे, यहाँ पे ये देखिए एलईडी ब्लिंक करने लगी। और यहाँ पे एक चार्जिंग पोर्ट भी दे रखा है टाइप सी, इसका मतलब ये भी चार्ज होता है। और अनलाइक you know वो अनलाइक स्टाइलस जो कंपेटेबल होते हैं कि आप उसको टैबलेट में चिपका दो वो टैबलेट से ही चार्ज होता है, ये वैसा नहीं होता है। इसको आपको सेपरेटली चार्ज करना है और honor Pad 9 को भी सेपरेटली चार्ज करना है, Honor Pad 9 को आई मीन। और आपको यहाँ पर मैग्नेटिक सपोर्ट मिल जाता है इस तरह से, यहाँ पे आप अपना पैड 9 रखिए और यूज़ कीजिए। मेरे लिए खास कुछ काम का है नहीं, क्योंकि अगर मुझे कीबोर्ड की ज़रूरत पड़ती भी है ना तो मैं चला जाऊँगा लैपटॉप में या कंप्यूटर में, ठीक है। तो ठीक है, ये फ्री दे दिया, लेकिन आ, मेरे हिसाब से तो स्टाइलिश फ्री दे देते और साथ ही में चार्जर फ्री दे देते तो मेरे लिए बेटर रहता। बट हाँ, जिन लोगों के पास कंप्यूटर या टैबलेट मतलब कंप्यूटर या पीसी नहीं है वो यही प्रेफर करेंगे कि उन्हें कीबोर्ड मिलता। बट खैर अपनी अपनी चॉइस है। और चार्जिंग टाइम की बात की जाए तो ऑनर का जो आपका पैड 9 है वो सपोर्ट करता है 35 वॉट की चार्जिंग। और अगर आप इसको इसी के चार्जर से चार्ज करते हो जो कि चाइना में लॉन्च हुआ है तो, तो ये आपका चार, चार से पाँच घंटे के बीच हो जाएगा फुल चार्ज, और आपको पूरे दिन भर का बैकअप देगा लाइट वेट यूज़ के लिए। और हैवी यूज़ करेंगे तो एक बार चार्ज करना पड़ेगा। और इसमें 17 आवर्स का प्लेबैक प्रॉमिस किया है, लेकिन वो लोकल वीडियो प्लेबैक है। स्ट्रीमिंग पे आ जाते हैं मतलब यूट्यूब वगैरह पे, तो 17 घंटे का हो जाएगा, 11-12 घंटे हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपने महाकंजूसी करनी है ना और आपने अपने दस बारह वाट के Adapter से चार्ज करना है या पावर बैंक से चार्ज करना है तो, तो यूँ मान के चलो कि रात को जब संभोग कर रहे हो तो चुपचाप Honor Pad 9 को चार्ज पे लगा देना और सुबह एंजॉय करना, रात को भी एंजॉय करना, सुबह भी एंजॉय करना, ठीक है। और हैमस्टर देखने में तो बहुत मज़ा आता है, बड़ा स्क्रीन, बड़े एसेट्स, वाह। लेकिन एक बात याद रखना, स्क्रीन दही प्रूफ नहीं है, दही सोच समझ के और सही जगह पे। अच्छा, बात स्क्रीन की हो ही रही है तो T U V Rheinland certified है ये, लो ब्लू लाइट के क्या मतलब सिचुएशन में, और वो भी हार्डवेयर सॉल्यूशन है। पहले पहले क्या होता था ना कि सॉफ्टवेयर <laughs> दे देते थे ये लोग और उससे हमें लगता था कि हमारी आंखें बच रही है, लेकिन एनीवेज ये है T U, T U V Rheinland certified, flicker free भी। और जो चाइना वाला वेरिएंट था ना उसमें एंटी ग्लेयर डिस्प्ले भी मिल रहा था, ठीक है। पता नहीं इंडिया को गरीब हिंदुस्तानी समझ के रखा है।
I mean गरीब हिंदुस्तानियों का देश समझ के रखा हुआ है। ओके, अगर वीडियो में अभी तक बने हुए हो तो एक बोनस, खासकर गेमर्स के लिए। ये क्या है? गेम पैड, जॉयस्टिक, कंट्रोलर, जो कहना है कह लो, लेकिन इसमें आपको मिलेगा यूएसबी और यहाँ पे है टाइप सी, ठीक है। आपको क्या करना है, ये यूएसबी यहाँ पे कनेक्ट करना है और ये टाइप सी यहाँ पे कनेक्ट करना है। एंड लाइट जल गई, चमत्कार। अब तुम मेरे चमत्कार पे शक करो, इसलिए मैंने दोनों चीज़ें आप तुम्हारे सामने रख दी हैं। And look at this, you can literally control your tablet with this. And तुम्हें लग रहा होगा कि ये बस स्क्रॉलिंग पर्पज़ के लिए, नहीं। अगर आप इसके power button X Y A B को दबाते हो तो जैसा वो फंक्शन करता है गेम में वैसे ही करेगा। जैसे ए दबाने से मैं इसके अंदर चला जाऊँगा, इस ऐप के अंदर। इम्प्रेसिव इजंट इट? और सिमिलरली बी दबाने से मैं बाहर आ जाऊँगा, है ना कमाल। और अगर आप चाहते हो कि मैं बताऊं आपको, बताऊं क्या मतलब टेस्ट करूं कि गेम पैड कौन से गेम सपोर्ट करता है। अच्छा, एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ, सारे गेम पैड्स नहीं चलेंगे इसमें, ओनली वो गेम पैड चलेंगे जो कि आपका एंड्रॉयड सपोर्ट करता है या फिर यूनिवर्सल गेम पैड हो। जो आपका पीसी विंडोज़ बेस्ड है, आईओएस बेस्ड है, वो नहीं चलेंगे इसमें, ठीक है। और जो ब्लूटूथ वाले कनेक्टिविटी वाले हैं वो ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाएंगे। लेकिन अगर अ, सब कनेक्ट हो भी गया तो ये मत समझना कि हर चीज़ चलेगी, ठीक है, हर गेम चलेगा, सिर्फ कुछ ही गेम्स चलेंगे। वो, वो कौन से गेम है मुझे भी नहीं पता, लेकिन अगर आपकी फरमाइश है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं कोशिश करूँगा कि टेस्ट कर दूँ एक और वीडियो में, ठीक है। और ये जो यंत्र है OTG Adapter, खैर अडेप्टर तो नहीं, OTG Cable Adapter unified, ये आपको अलग से लेना पड़ेगा। ओके, जाते जाते एक और बोनस, ठीक है। और ये चीज़ मेरे स्मार्टफोन में नहीं होती है, गेम पैड तो मेरे स्मार्टफोन में कनेक्ट हो जाता है, लेकिन ये चीज़ नहीं होती। तो देखो, ये है एक वायरलेस डिवाइस, कौन सा है, वायरलेस माउस है। तो इसका ये जो नैनो रिसीवर है इसको मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, ये देखिए, ठीक है, हो गया डाउट क्लियर, वायरलेस ही है। अब गेम पैड की तरह दोनों यंत्र आपके सामने रख देता हूँ और वॉच दिस नाउ, ये देखो, है ना कमाल। And you can literally open stuffs with it.
तो इस कमाल की हरकत ने मेरी क्यूरियोसिटी बढ़ा दी है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो वायरलेस है, जैसे वायरलेस गेम पैड भी है, वो भी क्या इससे कनेक्ट हो पाएंगे या नहीं, ये चीज़ आप मुझे बताओ कनेक्ट कमेंट सेक्शन में, ठीक है। I hope ऊपर नीचे अगवाड़े पिछवाड़े सब कुछ चाट लिया गया है, और जो चीज़ नहीं चाटी गई है वो आप कमेंट सेक्शन में चाटोगे, मतलब बोलोगे कि वो चीज़ भी चाटो, ठीक है। और कोई भी डाउट हो इस Honor Pad 9 से रिलेटेड पूछ सकते हो बेझिझक, और कुछ डेडिकेटेड वीडियो चाहिए होगा तो वो भी बना दूंगा मैं इस पर, पर हाँ थोड़ी तादाद ज़्यादा होनी चाहिए। और तो हाँ, final verdict, one of the best tablet under 25,000 तो डेफिनेटली है, अंडर 20,000 भी हो जाता अगर ये मैजिक कीबोर्ड को हटा देते तो। एनीवेज, uh, मुझे इसमें सिर्फ दो खामियां लगी। uh, एक तो है कि सेलुलर कनेक्टिविटी, जबकि मैं हाई स्पीड वाले इंटरनेट वाले एरिया में रहता हूँ, ठीक है, लेकिन मुझे भी पता है कि कभी-कभी होता है कि, अ, इंटरनेट चला जाता है, तो सेलुलर कनेक्टिविटी होना चाहिए था, वो भी फाइव जी not four G, ठीक है। और दूसरा चीज़ expandability, expandability S D card slot होना चाहिए था इसमें। अ, अब मैं समझ सकता हूँ क्यों, क्योंकि, अ, चाइना में eight G B, one twenty eight G B, eight G B और to fifty six G B और twelve G B, two fifty six G B और twelve G B, five hundred twelve G B के वेरिएंट भी लॉन्च हुए हैं। तो अगर इस एस डी कार्ड दे देंगे तो लोग क्या करेंगे, eight G B, one twenty eight G B वाला ले लेंगे और उसी में एस डी कार्ड घुसा के वाट लगा देंगे पाँच सौ बारह वाले वेरिएंट की। लेकिन इंडिया में तो लॉन्च नहीं हुआ ना, तो इंडियंस के हिसाब से भी सोचना चाहिए था। और भी इसमें खामियां हैं, जैसे कि, अ, चा-, चार्जर नहीं दे रखा है, स्टाइलिश नहीं दे रखा है, लेकिन वो खामियां ऐसी हैं कि जो कि मैं खुद दूर कर सकता हूँ, आप भी दूर कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो ये दो खामियां बताई मैंने, सेलुलर कनेक्टिविटी और माइक्रो एसडी कार्ड सपोर्ट, ये तो हम दूर नहीं कर सकते ना। वैसे शायद कर भी सकते हैं इसको खोल खाल के, इसकी आईसी में खुद, अ, चिप सोल्डर करके, बट पता नहीं फिर <laughs> इसकी वारंटी बचेगी या नहीं। नहीं, वो तो डेफिनेटली नहीं बचेगी, मतलब प्रोडक्ट चलेगा नहीं, वो भी कुछ नहीं रह सकते। बाकी इस Honor Pad 9 का बेस्ट बाय लिंक, साथ ही में Adapter वगैरह और स्टाइलस वगैरह जो भी ज़रूरतमंद की चीज़ें हैं सबका, अ, बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन मिल जाएगा। और ये मैंने एक सीक्रेट मैसेज लिखा है, ठीक है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ क्या लिखा है मैंने।